और यहाँ पर पति ने यह भी कहा कि ट्रायल कोर्ट ने वाइफ की पिटीशन को बिल्कुल सही डिसमिस किया था और इसीलिए इनकी ये जो पिटीशन है, अब जो ये सिविल रिवीजन में आ रही हैं, इसको भी डिसमिस कर दिया जाए, क्योंकि वो आप सभी ने अक्सर एक बात सुनी होगी कि अगर आपने किसी एक ग्राउंड पर कोर्ट में तलाक का केस दायर किया है और किसी वजह से वो तलाक का केस डिसमिस हो जाता है, यानी कि आपको मन माफिक रिलीफ नहीं मिल पाता, तो क्या दोबारा से तलाक का केस दायर किया जा सकता है उसी ग्राउंड पर? जी हाँ, आप सभी ने बिल्कुल ठीक समझा। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ ऐसे एक केस का जिक्र करके बताऊंगी कि आखिरकार उस केस के क्या फैक्ट्स थे और उस केस में क्या हुआ। तो पूरा वीडियो बिना स्किप किए देखिएगा ताकि ऐसी किसी जानकारी से आप पीछे ना हट जाएं जो कि आपको जानना बहुत ज़रूरी था। मैं एडवोकेट मोहिनी मोना आप सभी का पुनः स्वागत करती हूं और आप सभी देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल Mohini Mona Advocate. अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो या आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लीगल इंफॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो आइए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और देखते हैं कि क्या हुआ मद्रास हाई कोर्ट में। यहां पर रिस्पोंडेंट हस्बैंड हैं और जो पिटिशनर हैं वो वाइफ हैं, लेकिन ओरिजिनली जो केस फाइल किया गया था वो किया गया था हस्बैंड की तरफ से, जिसने क्रुअलिटी के ग्राउंड पर डिवोर्स फाइल किया था अपनी पत्नी के विरुद्ध। और इसी तरह से पत्नी ने भी सन 2005 में आरसीआर यानी रेस्टिट्यूशन ऑफ कॉन्जुगल राइट्स का केस फाइल किया गया था। निचली कोर्ट से जो हस्बैंड की डिवोर्स केस था वो डिसमिस कर दिया गया था और जो वाइफ की आरसीआर की जो केस था वो अलाउ कर दिया गया था। पति ने दो अपील्स फाइल की, उनका जो क्रुअल्टी के ग्राउंड पर केस डिसमिस किया गया था उसके विरुद्ध भी, और जो आरसीआर जो अलाउ कर दी गई थी उनकी पत्नी की उसके खिलाफ भी। इस अपील में जो पति देव हैं उनको डिवोर्स ग्रांट हो गया और साथ ही साथ जो आरसीआर फाइल की थी पत्नी ने वो डिसमिस कर दी गई। इसके बाद सन 2008 में वाइफ सेकंड अपील फाइल करती हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंगली इस सेकंड अपील में भी निचली कोर्ट का ऑर्डर को रिवर्स कर देते हैं और फिर दोबारा से डिवोर्स को डिसमिस कर दिया जाता है और आरसीआर को अलाउ कर दिया जाता है।
पति सन 2018 में फ्रेश Divorce Petition फ़ाइल करते हैं दो ग्राउंड्स पर, पहला डिजर्शन और दूसरा कंटिन्यूअस क्रुएलिटी। हालाँकि पति ने सन 2005 में अपनी पत्नी के विरुद्ध जो Divorce Petition फ़ाइल की थी उसमें भी क्रुएलिटी का ग्राउंड था, लेकिन यहाँ पर उन्होंने कंटिन्यूअस क्रुएलिटी के साथ साथ डिजर्शन का ग्राउंड लिया और तलाक का केस फ़ाइल किया। ये जब केस फ़ाइल किया गया पति के द्वारा, तो इस केस के पेंडिंग रहते रहते ही पत्नी सेक्शन 11 सीपीसी में एक पिटीशन फ़ाइल करती हैं और ये कहती हैं कि ये जो केस पति के द्वारा फ़ाइल किया गया है तलाक लेने के लिए, इसको डिसमिस किया जाए क्योंकि ये Res Judicata को हिट करता है। कोर्ट ने सुना पति को भी और पत्नी को भी, और सेक्शन 11 की जो एप्लीकेशन थी इस पत्नी की कि इसके पति का जो केस है वो डिसमिस कर दिया जाए, उस एप्लीकेशन को वो डिसमिस कर देते हैं। अब पत्नी परेशान होकर के प्रेजेंट जो सिविल रिवीजन पिटीशन है जिसकी हम बातचीत कर रहे हैं, जो कि हाई कोर्ट में पहुँचे हैं, मद्रास हाई कोर्ट में, उसको वो फाइल करती हैं। और यहाँ पर पत्नी का प्ली यही होता है कि ये जो पति हैं ये क्लियर अब्यूज कर रहे हैं प्रोसेस ऑफ लॉ को, और साथ ही साथ जो प्रिंसिपल है Res Judicata को, उसको भी वो हिट कर रहे हैं। और यहाँ पर पत्नी ये भी बताती हैं कि सन 2005 में उनके पति ने उनके खिलाफ Divorce Petition सेम ग्राउंड पर फाइल की थी, जिसको कि डिसमिस कर दिया गया था, और ये बाद में जाकर के कंफर्म भी हुई है। और इसी के साथ साथ पत्नी 125 सीआरपीसी भी फाइल कर देती हैं, जिसको अलाउ कर दिया जाता है, और पत्नी को हर महीने 2500 रुपए दिए जाने का एक आदेश भी पारित कर दिया जाता है। और इस बीच में जो उनकी पत्नी है वो DVकाकेस भी फाइल कर देती हैं, और साथ ही साथ वो ये कहती हैं कि क्योंकि जो इनका जो पति है जो दोबारा से Divorce Petition फ़ाइल कर रहा है वो Res Judicata के प्रिंसिपल को हिट करता है, इसीलिए ये जो सिविल रिवीजन पिटीशन फ़ाइल कर रही हैं मद्रास हाई कोर्ट में, इसको अलाउ कर दिया जाए। इसी तरह से हस्बैंड प्ली लेते हैं कि ये जो पति ने Divorce Petition फ़ाइल की थी उसके डिसमिसल के बाद, ध्यान दीजिएगा आप लोग कि Divorce Petition के डिसमिसल के बाद वाइफ ने DVकाकेस फ़ाइल किया है। इसी के साथ साथ पत्नी ने 125 सीआरपीसी के तहत जो मेंटेनेंस केस फ़ाइल किया है वो भी इस पति के Divorce Petition के डिसमिसल के बाद किया गया है। और क्योंकि ये जो हैरेसमेंट है पत्नी की, ये कंटिन्यूअस हैरेसमेंट हो रही है, और क्योंकि कंटिन्यूअस हरेसमेंट हो रही है पत्नी के द्वारा, वो कोई भी ऐसा मौका नहीं छोड़ रही हैं जिससे पति को परेशानी ना हो, तो इस कंटिन्यूअस हैरेसमेंट के अगेंस्ट ही ये अनदर Divorce Petition फ़ाइल की है। और यहाँ पर पति ने यह भी कहा कि ट्रायल कोर्ट ने वाइफ की पिटीशन को बिल्कुल सही डिसमिस किया था और इसीलिए इनकी ये जो पिटीशन है, अब जो ये सिविल रिवीजन में आ रही हैं, इसको भी डिसमिस कर दिया जाए, क्योंकि वो कहीं से भी Res Judicata के प्रिंसिपल को हिट करते हुए उन्होंने कोई तलाक का केस फ़ाइल नहीं किया है, बल्कि फ्रेश ग्राउंड पर उन्होंने फ़ाइल किया है। अब कोर्ट के सामने सारी तस्वीर खुल चुकी थी। उन्होंने नीचे के जो इतनी सारी जद्दोजहद हुई, पहले निचली कोर्ट में पति के Divorce Petition को डिसमिस किया गया, फिर उसके बाद उसको अलाउ किया गया, फिर उसके बाद फिर दोबारा से डिसमिस किया गया और उसके बाद फिर से सिविल रिवीजन पिटीशन, यानी कि इस तरह से बहुत झोल था इस पूरे केस में। सारी की सारी चीज़ों को मद्रास हाई कोर्ट ने बहुत अच्छे से समझा, देखा और सबसे ज़्यादा जोर इसी बात पर दिया कि क्या ये जो पति ने दूसरी पिटीशन फ़ाइल की है दो ग्राउंड्स पर, एक तो डिजर्शन के ग्राउंड पर और दूसरा कंटिन्यूअस क्रुएलिटी के ग्राउंड पर, तो क्या ये जो Divorce Petition फ़ाइल की गई है पति के द्वारा वो Res Judicata के प्रिंसिपल को हिट करती है, क्योंकि उनकी पहली पिटीशन सेम ग्राउंड पर फ़ाइल की गई थी और उसको डिसमिस किया गया था। यहाँ कोर्ट ने देखा और लास्ट में ये कंक्लूजन दिया कि जो कॉज ऑफ एक्शन है वो बिल्कुल अलग है और क्योंकि कॉज ऑफ एक्शन इस पति के Divorce Petition को फ़ाइल करने का अलग है, तो इसी वजह से ये जो Divorce Petition फ़ाइल की है इन पति ने सन 2018 में, ये मेंटेनेबल है और किसी भी तरह से ये जो फ्रेश Divorce Petition है पति के द्वारा, ये Res Judicata के प्रिंसिपल को कहीं से भी हिट नहीं करती है। यहाँ पति ने दोबारा क्रुएलिटी के ग्राउंड पर Divorce Petition जरूर फ़ाइल की है, लेकिन ऐसा कोई भी बार, ऐसी कोई भी चीज नहीं नजर आती जिससे कि Res Judicata के प्रिंसिपल को वो कहीं से भी हिट करते हो। कॉज ऑफ एक्शन बिल्कुल अलग तरह से दिया गया है, कॉज ऑफ एक्शन बिल्कुल अलग है। कोर्ट ने कहा रिलीफ जो मांगी गई है वो अब नए फैक्ट्स पर मांगी गई है। अब चूँकि कॉज ऑफ एक्शन बिल्कुल अलग है, फैक्ट्स बिल्कुल अलग हैं, तो निचली कोर्ट ने सेक्शन 11 सीपीसी के तहत जो पत्नी की पिटीशन को डिसमिस किया है वो बिल्कुल सही किया है, बिल्कुल सही किया है।
और ये सब कहते हुए मद्रास हाई कोर्ट ने इस केस को वापस भेज दिया और ये कहा कि छह महीने के अंदर अंदर ये जो Divorce Petition है निचली कोर्ट इसको डिस्पोज ऑफ करेगी। और ये सब बातें बताते हुए सिविल रिवीजन पिटीशन को मद्रास हाई कोर्ट ने डिसमिस कर दिया। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को ये बात भली-भांति पता चल गई होगी कि ये जरूरी नहीं है कि अगर आप सेम ग्राउंड पर पिटीशन डिफरेंट फाइल करते हैं तो आपका वो पिटीशन अलाउ नहीं की जाएगी, लेकिन अगर आपकी उस पिटीशन में अलग ग्राउंड्स हैं, अलग फैक्ट्स हैं, अलग कॉज ऑफ एक्शन है और इसके साथ-साथ कोई और आपने ग्राउंड भी लिया है तो आपकी वो पिटीशन अलाउ की जा सकती है, जैसा कि मद्रास हाई कोर्ट ने इस केस में किया। मुझे पूरा विश्वास है कि आप सभी को मेरा आज का वीडियो भी बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा आज का वीडियो भी अच्छा लगा तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अपना और अपने परिवार का बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखिएगा। Thank you, take care, bye bye.